सबी को जैन दोस्तों आप सभी का हार्दिक सोगत है इंडिया इस भारत पे आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छ होंगे तो आज किस वीडियो के हम देखेंगे दबंग वकील नाजिया लाई खांजी का दमदार इंटर्वियो तो ये वीडियो काफे इंट्रॉस बासकर नाजिया जी बहुत-बहुत स्वागत है आपका इस लाइफ सेशन में बन्ने माधरम भारत माता की जैजय श्री राम अंजू जी थाइंट्यू सो मच मुझे लाइफ सेशन में इंवाइट करने के लिए नाजिया जी आज मुद्दा ही ऐसा है आप में भी देखा हो बंगाल शरिया से चलता है और मैं पश्रमंगाल में बैटी हूँ और इस घटना के बाद मुझे इतने फोन कॉल से उत्तर दिनाजपूर से आए हैं और सब के सब जो भाशपा के जो कारे करता है वहां के मंडल प्रेसिडेंट है वो सब के सब इतने डरे हुए हैं कि जिसको मैं शब्दों में बेयान नहीं कर सकती हूँ उतर दिनाजपूर के मले हमिदुल रह्मान का जिक्र आपने सुना होगा मेरी जुबान से कि हमिदुल रह्मान साहब नहीं कहा था कि यह जो सेंट्रल फोर्स है यह सिर्फ दो महिने के लिए आई भी है दो महिने के बाद चली जाएगे फिर हम ही रहेंगे और यह हमारी पुलीस रहेंगे जो जो भाजपा को वोट करेगा उसकी उंगलियां काट दी जाएंगे और उसको सबक सिकाया जाएगा कि उसने भाजपा को वोट क्यूं किया तो मेरे लिए बहुत शॉकिंग नहीं था या पश्म बंगाल में जो लोग बहुत हिंदु त्ववादी हैं या संविधान के मानने वाले हैं उनके लिए यह शॉकिंग बिल्कूल भी नहीं था क्यूंके लोगसभा इलेक्शन के बाद से अचा बहुत सारी लोगों को ऐसा लगा था अंचुजी के उनतिस सेटे ममता लेकर आई हैं तो अब थोड़ी सी बाइस नहीं बलके बैलेंस रहेंगी वो बाइसनेस उनका खतम हो जाएगा और उनके हिसाब से क्योंके वो 32 सेटे जीतने का रट लगाई हुई थी पूरे लोगसभा इलक्शन में पर 39 सेटे उन्होंने जीता है फिर भी यह बाइसनेस उनका जाएगा नहीं क् पश्चिम मंगाल जो सेट है वो शरिया से चलता है और यहाँ पर इस सेट में मोगल को और मोगलिषटान को मानने वाले और शर्या को मानने वाले अगर देख लेंगे कि बहुत जादा मन लगाता है यह संबेधान को मानता है तो उसके साथ तो यह पिटाई होनी ही होनी है हर हाल में होनी है अच्रदिनाश्पूर के हमेले हमितुल रहमान का ये बंदा राइट है जिसका नम जेसी भी है जेसी भी है इसका पूरा नाम जो है ये अभी तक हाइलाइट कोई नहीं कर रहा है और दूसरी चीज है कि अभी तक कोई कंप्लेंड कोई F.I.R. या पुलीस की तरफ से कोई सुवर मोटो एक्शन भी नह सब्सक्राइट तो है नहीं और ऐसा भी नहीं है कि कोई हिंदू मुसलिम वाली और मम्ता बैनिर जी साहीबा तो बहुत हुश होती है अगर कोई हिंदू लड़की मुसलमान लड़के से शादी करती है जैसे अभी वो शत्रोगन सिना से बहुत कुछ हैं वो सुनाक्षी सिना से बहुत कुछ हैं कि वो एक मुसल्मान से शादी किये तो यहाँ पर ऐसा कोई लब जिहाद वाला एंगल भी नहीं है पर एक बहाना बनाया गया है अंजु जी और यह बहाना आफ्टर दी लोकसभा इलेक्शन यह बहाना मॉब लिंशिंग का यह ट्रेंड पर चल रहा है पश्चिम मंगाल में इसे एक अकेली घटना नहीं है ठाकुर गली में साथ यूबाओं को भर पेट पिटाई पड़ी है गाई घाटा में भर पेट पिटाई पड़ी है वही कल शाम की बात है मॉब लिंशिंग का एक सेनारियो सामने आया था पोर्ट एरिया में गाहे बगाहे हर वक्त आ रहा है कि जो कोई भी भारतेजन्ता पार्टी के कैंडिडेट को या भारतेजन्ता पार्टी को समर्थन की दिया है तो यह जो महिला पुरुश है आपके गया सिर्फ लव मैरिश के लिए इन्हों ने भी लोगसमाचुनाव में बीजेपी को समर्थन दिया था यह मॉब लिंचिंग स्टार्ट हुई थी पांच जून से ही स्टार्ट हो गया था पांच जून से कभी मुबाइल फोन चोरी के बहाने पीटा जा रहा था और जब investigation हो पांद ब spin इक लड़ी कंफ तो कुछ नहीं निकल रहा था फिर बीच में दो लड़कीयों को एक मैल को पुरुश को पच्चा चोडि के इल्जाम मैं पूरे मुसल्मान एयरिया में उसको पकड़ करके इतनी नी बुरी तरीकसे से इवेन इसके साथ अध़ वर्भल मॉलेस् का एक बहाना और कोई एक एलिगेशन लगा करके उसको पीटो बादने पुलिस अन्मिस्टिगेशन करेगी अगर कुछ नहीं निकलेगा तो तेन सौर्टेट क्योंके पुलिस जो है कोई एक बच्चा है जो आके चोरी करके ले जा रहा है और आप कहेंगे कि नहीं हमको तो चार साल में पता ही नहीं चला दिस नॉट पॉसिबिल इस नॉट पॉसिबिल तो चार जून से इसलिए आज तक यह चल रहो और आगे भी यह चलता रहेगा पर नाजे जी अभी हमने कुछ दिन पहले एक प्रोग्राम किया था जिसमें ये भी था कि लोगसभा चुनाफ के बाद बीजेपी के कारेकरता बहुत डरे हुए हैं बीजेपी के दफतर में पना लिये हुए है वहीं पर बैटे हुए थे वो कारेकरता भी इसी तरह की हिंसा से डरे हुए थे बाहर निकले है या अभी भी वहीं पर है और ऐसे कई जगा पर टेंट बनाया गया है और आसे कई अस्थान को गुप तरीकर से रखा गया है जो मैं यहां पर भी रिबील नहीं कर सकती हूँ नहीं तो वहां पर भी पहुँच करके मॉब लिंचिंग कर दी जाएगी, तो ऐसा मेरे ख्याल से मुझे लगता है कि दो अडाई लाग से उपर जो कार्य करता है वो छुपे हुए हैं, वो छुपे हुए हैं और एक ही जगा खाते हैं, पीते हैं, रहते हैं, सहते हैं, किसे बहु बेटी कहीं और है, मा कहीं और है, और बेटा जो भाजपा करता है, वो कहीं और छुपा हुआ है, तो पूरा परिवार टूट चुका है, पूरा परिवार बिखर चुका है, हलांके देखिए, इस मॉब लिंचिंग के लिए में, तो गवर्नर साथ बहुत खुश हुए थे, बहुत खुश हुए थे, and I'm sure कि उस वक्ट जगदीब धंकर जी थे, हाँ, जगदीब धंकर जी थे, और उन्होंने उसको साइन भी किया था, कि भाई, यह अगर बिल पास हो रहा है, और इसको इंप्लिमेंट किया जा रहा है, तो बंगाल में, वेस्बिंगॉल में रहने वाले वो लोग, जो बगवान, राम के समर्थक है, जो भाजपा के समर्थक है, जो कटर हिंदुवादी है, उनको सेफ किया जा सकता है, इस बिल के तहर, लेकि वश्चन बंगाल में, जब तक श्रीमती ममताब एनर जी बैट खड़े हो करके ED दफ्तर के बाहर कहते हैं कि आमी की और बाबा, ED बाबर चाकुर, मैं कि ED के बाब का नौकर हूँ जो, वो जब बुलाएगा मैं चला जाओंगा, उसके बाद ममतब एनरजी कहती है कि कैलकटा हाई कोड जो है, वो तो BJP कार्याले बन चुका है, वहाँ पर BJP में वो ना सम्विधान मानेंगी और ना ही अपना प्लेस्ट किया हुआ, बिल जो उन्होंने पास करवाया है सम्विधान से, उसको मानेंगी, बस मूँ से अगर जैश्री राम निकल गया, तो मॉब लिंचिंग होनी है, अगर मूँ से भगवान कृष्ण का नाम निकल गया तो फिर उसको जैल जाना ही है, मूँ से अगर सम्विधानिक बात निकल गई, तो फिर F.I.R. होना ही है, पश्चमंगाल वो इस्टेट है, वो राज है, जहाँ पर CBI officer lock up होते हैं, जहाँ पर NIA officer को भरपेट पीटा जाता है, और फिर उनके उपर भी rape के आरोप लगा करके F.I.R. काटे जाते हैं, पश्चमंगाल वो इस्टेट है, जहाँ पर National News के anchors आते हैं, तो उनको उनका murder करने की कोशिश की जाती है, यह है पश्चमंगाल, पश्चमंगाल में E.D.O. officers डरे हुए रहते हैं, कि उनको Supreme Court जा करके बोलना पड़ता है, कि हम उस area में, उस ग्रा दोस्तों आशागरतों की वीडियो का आपने अंतक देखा होगा, और हमेशा की तरह नाजिया लाई खान जी का दमदार और बेबाक अंदाज आपको काफी पसंद आयोगा, जिसमें आपने देखा, नाजिया खान जी ने पश्चमंगाल में चल रहे, शरिय कानून को कैसे पस्चमंगाल आप पूरी तरह से मुगलिस्तान बन चुका है, जहां पर जो भी जैश्री राम का नारा लगाएगा, या सच बोलेगा, उसके साथ यही सलूक होगा, या फिर उसको जान से हाथ होना पड़ेगा, या फिर वो सलाकों के पीछे होगा, तो आप देख रहे हैं किसी जवदस वीडियो में तब तक अपना ध्यान रखिए, जय हिंद, जय भारत!